तो फ्रेंट्स यहां पर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं return phone check by retailer and distributor यानि की definition of phone eligible for monsoon hangama offer monsoon hangama offer के लिए आपको किस तरह के device आप महाँ पर exchange कर सकते हो उसकी क्या terms and condition है तो इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाले हूँ सबसे पहले तो friends अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया तो आप अभी चैनल को subscribe कर लिए और साथ में लगे bell icon को भी press कर दीजिया ताकि आपको ऐसी informative वीडियो मिल सके और आप ऐसी informative वीडियो को देख सके और जैसा कि आप यहाँ पे screen पे देख रहे हैं पहली condition यह है all working mobile phones which were sold from 1st January 2015 onwards are eligible for exchange यानि कि दोस्तो एक जनवरी 2015 के बाद में जितने भी phone आपने purchase की होंगे सिर्फ वो ही phone valid है आपका exchange offer में और वो working condition में होना चाहिए दूसरा दोस्तो यहाँ पे 2G, 3G, 4G non-volte devices will be accepted for exchange यानि कि यहाँ 2G, 3G, 4G और जो non-volte phone है non-volte devices होंगे सिर्फ आप वो ही exchange कर सकते हैं वोल्टी phone यहाँ पे exchange नहीं होने वाला जियो phone, any CDMA और operator locked devices will not be accepted for exchange यानि कि जियो का phone, कोई भी CDMA phone हो आपके पास MTSO, Tata का हो, या Reliance का हो, इन में से कोई सा भी CDMA phone आप वहाँ पे exchange नहीं कर सकते हैं उसके लावा दोस्तों, apart from battery and charger, no other accessories like headphone extra are required for exchange यानि कि दोस्तों, आपको सिर्फ वहाँ पे battery, charger और phone चाहिए उसके लावा उनको कोई भी accessory या ऐसी extra नहीं चाहिए, जैसे headphone या कुछ और तो यानि कि आप वहाँ पे आपको charger देना पड़ेगा, आपको battery देना पड़ेगा और अपना mobile phone देना पड़ेगा, जो working condition में होगा और 2015 एक जनवरी से बाद आपने purchase किया होगा अब हम आगे चल लेते हैं और देख लेते हैं कि next page में वहाँ पे क्या है तो दोस्तो ये तो हो गई जो condition है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ photograph दी गई है यहाँ पे friends आप देख सकते हैं check handset for damages, missing part और burn यहाँ पे legible device ही है आपको जैसे दिख रहे हैं जो एकडम phone ठीक है यानि कि किसी का display damage होगा वहाँ पे कोई spot होता है, damage होता है किसी का broken cover है या फिर आपने tape बगरा लगाई है या फिर जला हुआ तो इस तरह का phone वहाँ पे exchange नहीं किया जाएगा यहाँ नीचे देख सकते हैं handset must be in working condition without any damage or missing part और broken and burnt यानि कि आपको जला हुआ, टूटा हुआ display जिसका damage हो या cover टूटा हो इस तरह का कोई भी phone वहाँ पे valid नहीं है अब दोस्तों next page पे देख लेते हैं check handset battery and charger for damages and missing part तो यहाँ पे वही same चीज़ दुबारा से दी गई है eligible आपका यहाँ पे दिखा रहा है कि एक mobile phone इस तरह का आपका valid है और अगर आपका cover damage है missing part है या कोई भी इस तरह कि आपको वहाँ पे problem battery fully हुए तो भी आपका exchange नहीं हो गए इस बात का आपको ध्यान रखना है तो दोस्तों अभी तक ही इतनी ही हमारे पास information आई है retailers के पास पूरी information अभी भी नहीं आपाई है इस phone के बारे में scheme के बारे में तो अभी तक के लिए दोस्तों इतना ही आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ information को share कीज़े ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन सारी conditions के बारे में पता चल सके तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही उमीद आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए ठैंक्यू